सभी को नमस्कार DSSB गुरू चैनल में आप सभी का स्वागत है आज DSSB की तरफ से 6 से 7 जो है notices upload किये गए हैं आए देखते हैं इस वीडियो में 4 ऐसे notices जिसमें uploading e-dozier means e-dozier की regarding जो है यह है देखते हैं पोस्ट कोड 25 by 20 यह था PGT English का इसमें यह roll number given है जितने भी roll number है इनकी जो भी कमिया है वो जो है इनके आगे mention की हैं तो particular जो भी exam दिया है सिर्फ उसी candidate के लिए ज़रूरी है बाकि जो candidate जो वीडियो देख रहे हैं वो यह देखें इनमें से कि आपको आपके post code के exam में e-dozier जब आपको मौका मिलेगा तो उसमें क्या गलतिया नहीं करनी है तो यहां से clear हो जाएंगे आपकी total जो है 18 candidates है इनको जो है first opportunity मिली है e-dozier upload करने की according to their demand जिसने भी यह form जिसका भी e-dozier जिसने भी fill किया था अपने friends को ज़रूर बताएं कि जो है ऐसे यह situation है और DSSV ने दुबारा मौका दिया है next जो है यह है fine art female post code 84 by 20 इसमें जो है final opportunity कि यह मिली है कि अब की बार भी अगर नहीं होने ब्रोड किया तो इनका जो है candidature cancel हो जाएगा again जिसने भी यह specific exam दिया है तो वही देख इस वीडियो को और अपने friends को बताएं जिसको पता है कि मेरे friend ने exam दिया है जैसे किसी ने home science का किसी ने English का तो आपस में 11, total 11 candidates है next है PGT economics mail post code 66 by 20 the e-dosies of the 6 candidates having following role numbers have been found deficient तो अपनी deficiency जो है वो पूरी कर ले है जो link है 26th November to 30th November 2021 तक activate रहेगा तो इस अप्डेट जरूर जरे किसी friend ने fill कि उसको जरूर बताएं किसी का नुकसान नहीं होना चाहिए lack of time के वज़े से या उनको पताना चले इस वज़े से next जो notice है post code 112 by 20 टेक्निकल असिस्टेंट एलेक्ट्रोनिक्स एंड क्म्मुनिकेशन में 10 वेकैंसिस के रिगे इस निकाला गया था cutoff जो की रही है unreserved 106.25 TWS 95.50 OBC 98.75 SC 88.75 ST 71.0 तो इनको जो है अपना T20 अप्लोड करना है 26 से 10th of December 2021 Congratulations जो भी इसमें selected candidates है तो आप अपना dozier fill कीजिए टाइम पे तो इस वीडियो में हमने देखा है 4 notices जिसमें एक result है और बाकी में e-dozier upload करना है next video हम जो है एक exam है डबल यो का तो उससे related जो है वह हम upload करेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे और beneficial लगे तो प्लीज इस चैनल को अपने friends में share कीजिए सबसे पहले जो है notification पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुर सकते हैं कोई भी doubt हो आप हमें mail कर सकते हैं comment box में comment कर सकते हैं we will reply you within 24 hours we will try your best हम यह नहीं कहते हैं कि 24 hours में ही हम आपको reply करेंगे लेकिन reply at our earliest हम आपको provide करवा देंगे मिलते हैं next video में जब तक के लिए लेन मश्कार